वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में follow करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome to study for civil services. I am Ichha Mishra और ये वीडियो series चल रही है हमारी uppcs prelims के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की, जो कि आपका फोर्टीन मई को है। और ये जो टॉपिक्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होंगे आपके prelims के लिए और ऐसे टॉपिक्स ही कवर किए जा रहे हैं जिनकी एग्जाम में आने की संभावना है, राइट। और यहाँ पर वो भी प्रयास किया जा रहा है कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को अटैच किया जाए जो uppsc में पूछे गए हैं और या फिर upsc में पूछे गए हैं, राइट। और ये series बाइलिंगुअल है, हिंदी या इंग्लिश मीडियम किसी के भी हैं आप, तो दोनों लोग ही इससे बेनिफिट ले सकते हैं। एंड इसको स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि आप हमारे पेड ग्रुप से जुड़ सकते हैं और uppcs की कंप्लीट तैयारी करने के लिए pcs, ro, aro, beo के लिए हमारे क्रैश कोर्सेज चलाए जा रहे हैं, उसको ज्वाइन करके पूरी तैयारी करके आप सिलेक्शन ले सकते हैं। साथ में bpsc, ukpsc, HCS जैसे एग्जाम्स के लिए भी पेड कोर्सेज चलाए जा रहे हैं, राइट। और इससे संबंधित अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए तो इन गिवन नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं और जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। साथ में अगर आपने अभी तक free telegram चैनल को नहीं ज्वाइन किया है तो ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर चैनल से संबंधित सभी अपडेट्स आपको ईजिली अवेलेबल होंगे। आइए अब हम देखते हैं। देखिए, आज हम टॉपिक्स कवर करेंगे, थोड़े ज़्यादा टॉपिक्स होंगे शायद, लेकिन छोटे-छोटे टॉपिक्स हैं, राइट। तो छोटे टॉपिक्स हैं इसलिए शायद नंबर भी ज़्यादा है और इन टॉपिक्स से एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं, तो इनको थोड़ा ध्यान से देखिएगा। थोड़ी सी बेसिक चीज़ों को देखना है आपको, ज़्यादा नहीं डिटेल में जाना है। यूपीआई, यूपीआई का हम सब यूज़ करते हैं, इसका फुल फॉर्म क्या है सबसे पहले तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस, क्या है? यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस, ठीक है। ये यूपीआई का फुल फॉर्म है। बहुत आसान सी चीज़ है और हम लोग इसको यूज़ भी करते हैं, लेकिन एग्जाम में अगर आ जाएगा तो हम थोड़ा कंफ्यूज हो सकते हैं, इसीलिए बेसिक सी चीज़ों को भी हमें इग्नोर नहीं करना चाहिए। उसके बाद होता क्या है इसमें बेसिकली, ये एक बैंक खाते से दूसरे बैंक खाते में धनराशि स्थानांतरित करने की का एक सुविधाजनक तरीका है। 2016 में इसको एनपीसीआई द्वारा लॉन्च किया गया था। एनपीसीआई क्या हो गया? National payments corporation of India, ठीक है। ये हो गया हमारा एनपीसीआई और एनपीसीआई के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। आगे देख लेते हैं, ये एक ऐसी तकनीक है जिसमें विभिन्न बैंक खातों को एक ही मोबाइल ऐप से में समेकित किया जाता है, ठीक है। और इसमें तत्काल रियल टाइम भुगतान प्रणाली की सुविधा होती है। हम सब लोग यूज़ करते हैं यूपीआई, तो ये हमको पता है।
इसकी सहायता से उपयोगकर्ताओं को दूसरे पक्ष के समक्ष विवरण प्रकट किए बिना कई बैंक खातों में धन हस्तांतरित करने की सहूलियत हो जाती है। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है, पता है, याद रखिएगा 2016 में इसको लॉन्च किया गया था, एनपीसीआई के द्वारा लॉन्च किया गया था और इसका फुल फॉर्म क्या है, राइट। तो यूपीआई देख लिया हमने, उसके बाद अब ये एनपीसीआई आया है तो इसके बारे में भी थोड़ा सा देख लेते हैं। National payments corporation of India, भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम, ये भारत में खुदरा भुगतान और निपटान प्रणाली के संचालन के उद्देश्य से इसको स्थापित किया गया था और ये ऐसा स्थापित संगठन है जो खुदरा भुगतान और निपटान प्रणाली का संचालन करता है। ये भुगतान और निपटान प्रणाली अधिनियम 2007 के प्रावधानों के तहत आरबीआई और भारतीय बैंक संघ यानी कि आईबीए द्वारा शुरू की गई एक पहल है। तो याद रखिएगा, आरबीआई के द्वारा और आईबीए के द्वारा इसको payment and settlement systems act 2007 के अंतर्गत स्थापित किया गया था एनपीसीआई को। और ये क्रिएट किया गया था आरबीआई के द्वारा। किस लिए क्रिएट किया गया था आरबीआई के द्वारा? कि भारत में खुदरा भुगतान और निपटान प्रणाली के संचालन के उद्देश्य से इसको स्थापित किया गया था। साथ में क्या कहा गया है, ये दिसंबर 2008 में स्थापित किया गया था और ये कंपनी अधिनियम 2013 की धारा 8 के तहत पंजीकृत है, यानी कि रजिस्टर्ड है और एक गैर लाभकारी संगठन है, ठीक है, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। तो ये बेसिक सी इंफॉर्मेशन हो गई एनपीसीआई से संबंधित कि अगर कोई क्वेश्चन ऐसा बन जाता है, कुछ स्टेटमेंट में आ जाता है तो हमको पता होगा, राइट। उसके बाद फिर हम देखते हैं जीएसटी। जीएसटी कौन से अमेंडमेंट से हुआ था? हमने कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स किए हैं, आपको पता होगा, याद करने की कोशिश कीजिए और बाकी आपके सामने लिखा हुआ है। हंड्रेड एंड फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 2016 के माध्यम से जीएसटी लाया गया था। और हमारा जो संविधान है इसका आर्टिकल 279 ए के अंतर्गत जीएसटी जो है उसको प्रशासित और नियंत्रित करने के उद्देश्य से राष्ट्रपति द्वारा जीएसटी काउंसिल का गठन का प्रावधान किया गया है। तो जीएसटी जो काउंसिल है ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, कौन से आर्टिकल के अंतर्गत निर्मित होती है? आर्टिकल 279 ए, ठीक है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, देखिएगा इनको ध्यान से। जीएसटी को क्यों इंट्रोड्यूस किया गया? ताकि हम एक देश एक कर, वन नेशन वन टैक्स की जो अवधारणा है उसको बढ़ावा दे सके। बेसिकली जितने भी इनडायरेक्ट टैक्सेस थे उनको हटाकर एक जीएसटी लेकर आया गया था, ठीक है। और इसमें क्या कहा गया है, इसने सबज्यूम किए हैं इनडायरेक्ट टैक्सेस कौन कौन से, excise duty, VAT, service tax, luxury tax, इन सबको इसने अपने में मिला लिया है और एक टैक्स बन गया है गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, ठीक है। उसके बाद देखिए, आपने अगर जीएसटी पढ़ा होगा तो आपने पढ़ा होगा सी जीएसटी, एस जीएसटी और आई जीएसटी। तो ये बेसिकली इन दोनों का जो सेंटर का हिस्सा होता है जीएसटी का वो होता है और जो state का हिस्सा होता है वो होता है। और एक होता है आईजीएसटी यानी कि इंटीग्रेटेड जीएसटी। ये क्या कवर करता है? ये कवर करता है इंटर state ट्रेड को और ये बेसिकली एक टैक्स ना होकर एक सिस्टम है जो कोऑर्डिनेट करता है state और यूनियन के टैक्सेस को। ठीक है, तो ये बस एक पॉइंट था यहाँ पर। और ये जो टैक्स है जीएसटी ये एप्लीकेबल है only on supply of goods और सर्विसेज, ये वस्तुओं या सेवाओं की आपूर्ति पर लागू होता है। ठीक है, और थ्री ये sorry four tier tax structure जो है वो लागू किया गया था जीएसटी के अंतर्गत, जिसमें पाँच परसेंट का स्लैब है, बारह परसेंट का है, अट्ठारह परसेंट का है और अट्ठाईस परसेंट का है। एक ज़ीरो परसेंट का भी रखा गया था, उसको हटा दिया गया बाद में। तो ये चार स्लैब्स हैं, पाँच, बारह, अट्ठारह और अट्ठाईस। जो लिस्ट ऑफ आइटम्स है जो जीएसटी के अंतर्गत आएंगे इन मल्टीपल स्लैब्स में, कहाँ पर वो कौन डिसाइड करता है? जीएसटी काउंसिल डिसाइड करती है। ठीक है, कौन सा प्रोडक्ट, कौन सी जो वस्तु है वो कौन से स्लैब के अंतर्गत आएगा। साथ में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर आता है कि petroleum products, alcoholic drinks, electricity, इन सबको जीएसटी के अंतर्गत नहीं रखा गया है। और इनको चार्ज किसके द्वारा किया जाता है? State गवर्नमेंट सेपरेटली चार्ज करती हैं, जैसे पहले सिस्टम चल रहा था उसी हिसाब से। तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, इलेक्ट और इलेक्ट्रिसिटी और अल्कोहलिक जो ड्रिंक्स हैं वो state गवर्नमेंट्स अभी भी अलग से चार्ज करती हैं और वो जीएसटी के अंतर्गत नहीं सम्मिलित हैं। आर्टिकल 246 ए के अंतर्गत हम देखते हैं जो स्टेट्स हैं उनके पास पावर होता है कि वो टैक्स कर सके गुड्स और सर्विसेज को। तो एक ये आर्टिकल है, याद रखिएगा। और आर्टिकल 279 ए के अंतर्गत जीएसटी काउंसिल फॉर्म की जाती है प्रेसिडेंट के द्वारा, और ये क्या करती है? ये एडमिनिस्टर करता है और गवर्न करती है जीएसटी को। ठीक है, और जो जीएसटी काउंसिल है इसकी चेयरमैन कौन होंगे? यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं। कौन होते हैं? यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर इसके चेयरमैन होते हैं। और साथ में मिनिस्टर्स होते हैं जो कि नॉमिनेट किए जाते हैं state गवर्नमेंट्स के द्वारा। ठीक है, इसके मेंबर के रूप में जो नॉमिनेट किए जाते हैं, बाकी लोग वो मेंबर्स होंगे। उसके बाद देखिए, अगर आप हिंदी भी मीडियम के हैं या इंग्लिश मीडियम के हैं तो आप साथ में, अगर आपको कोई भाषा मेरी नहीं समझ में आ रही है तो आप यहाँ पर देखकर रेफर कर सकते हैं। ठीक है, क्योंकि मैं इंग्लिश में पढ़ाती हूँ एक तरीके से, तो मुझे लगता है कि सभी बच्चे उसको समझ पाएंगे, क्योंकि ये नॉर्मल आम भाषा हो गई है बोलचाल की। बाकी अगर आपको कोई चीज़ नहीं समझ में आ रही है तो दोनों लैंग्वेजेस लिखी हैं और आप उसको रेफ़र कर सकते हैं।
ये जो जीएसटी काउंसिल होती है इसमें सेंटर का वन थर्ड वोटिंग पावर होती है और स्टेट्स के पास कितनी होती है? टू थर्ड वोटिंग पावर होती है। और जो डिसीजंस होते हैं वो किस बेसिस पे लिए जाते हैं? तीन चौथाई बहुमत यानी कि थ्री फोर्थ मेजोरिटी के साथ। तो जीएसटी काउंसिल से संबंधित भी चीज़ें जो इंपॉर्टेंट थी वो हमने देख ली हैं, तो थोड़ा सा याद रखिएगा बस। उसके बाद एक चीज़ बहुत ज़्यादा news में थी, वो थी मून लाइटिंग। ठीक है, मून लाइटिंग की जो घटना थी आपने सुना होगा काफ़ी ज़्यादा ये टर्म news में था, और कोई भी अगर टर्म news में होता है तो उसको पूछे जाने की संभावना एग्जाम में रहती है। मून लाइटिंग क्या था? मून लाइटिंग की प्रैक्टिस वो हुई कि जो आप एक रेगुलर नौकरी कर रहे हैं उसके अलावा आप एक्स्ट्रा टाइम में कहीं दूसरी जगह नौकरी करने लगे, तो इसको मून लाइटिंग कहा जाता है। यानी कि it is the practice of taking up secondary jobs after regular working hours. ठीक है, जो रेगुलर वर्किंग आवर्स है उसके अलावा आप कहीं पर दूसरी जगह भी काम करने लगे। जो सेकेंडरी जॉब होगा इसको किया जाता है एम्प्लॉयर की जानकारी के बगैर। जो आपकी रेगुलर जॉब है उसका जो एम्प्लॉयर है उसको इसके बारे में पता नहीं होता, राइट। ये बेसिकली साइड जॉब्स होते हैं और रात में करते हैं लोग या फिर वीकेंड्स में करते हैं। ये जो फ्रेज है मून लाइटिंग, ये सबसे पहली बार कब फेमस हुआ था, कब पॉपुलर हुआ था? अमेरिकन्स के द्वारा पॉपुलर हुआ था, जब अमेरिकन्स ने दूसरी जॉब ढूँढने का प्रयास किया था जिससे कि उनकी इनकम में वृद्धि हो सके, तब ये मून लाइटिंग शब्द का पहली बार प्रयोग किया गया था। उसके बाद फूड डिलीवरी जो प्लेटफॉर्म है स्विगी, आप सबने सुना होगा, यूज़ भी किया होगा, इसने लॉन्च की थी एक मून लाइटिंग पॉलिसी अगस्त 2022 में। उसके बाद से ये टर्म काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहा है, राइट। तो ये हमने देख लिया, कुछ कंपनीज ने इसको सपोर्ट किया है, कुछ ने कहा है नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए, तो वो हमसे ऐसा नहीं पूछा जाएगा, बस हमें टर्म पता होनी चाहिए और हमें थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, वो हमने यहाँ पर देख लिए। उसके बाद हम देखते हैं minimum support price. Minimum support price देख लेते हैं, ये भी इकोनॉमिक्स का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये क्या होता है बेसिकली, देखिए तो देखिए मिनिमम सपोर्ट प्राइस यानी कि न्यूनतम समर्थन मूल्य। अगर आप नाम से समझने का प्रयास करें तो आप समझ पाएंगे। एग्जाम्पल लेते हैं, सौ रुपये किसान की लागत लगी, ठीक है, अपने प्रोडक्ट को, अपनी फसल को उगाने में। अब जब वो बाहर बेचने गया तो लोगों ने कहा तुम हमसे नब्बे रुपये ले लो। अब जितने भी लोगों के पास वो जा रहा है वो कह रहे हैं नब्बे रुपये ले लो, लेकिन लागत उसने सौ रुपये की लगाई है। तो अब लॉस में तो इंसान नहीं बेच सकता है अपने सामान को। तो जब सरकार ने देखा कि किसानों को कई बार लॉस में बेचना पड़ता है, तो ऐसे में तो किसान आगे अपना उत्पादन करना ही बंद कर देंगे। तो सरकार ने क्या निर्धारित किया कि एक हम मिनिमम सपोर्ट प्राइस निर्धारित करते हैं, यानी कि अगर वो सौ रुपये की उसकी लागत है तो एटलीस्ट एक सौ पाँच रुपये उसने मान लीजिए सरकार ने ये मिनिमम सपोर्ट प्राइस घोषित कर दिया है कि अगर किसान बेचने जा रहा है तो वो इसके ऊपर बेच सकता है, लेकिन अगर उससे कोई कह रहा है कि नहीं तुम एक सौ पाँच से नीचे में हमको दे दो, तो सरकार क्या कहेगी, ऐसा करो कि किसान से कहेगी तुम हमको बेच दो, हम तुमसे एक सौ पाँच में उस फसल को खरीद लेंगे, तुम्हें अपना नुकसान करवाने की ज़रूरत नहीं। ये मिनिमम सपोर्ट जो है वो सरकार के द्वारा दिया गया है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, ठीक है। इससे ऊपर किसान बेच सकता है, लेकिन यदि उसको कोई दुकानदार ऐसा नहीं मिलता है जिसको बेच सके तो वो सरकार को बेच देगा। यही पूरा है। तो इसको एक बार डेफिनेशन देख लेते हैं। ये कुछ कृषि उत्पादों के लिए सरकार के द्वारा निर्धारित किए जाने वाले एक न्यूनतम मूल्य होते हैं। पहली बात तो कुछ कृषि उत्पाद हैं, सारे कृषि उत्पाद नहीं, कुछ कृषि उत्पादों के लिए, जिस पर उत्पाद प्रत्यक्ष रूप से किसानों से खरीदा जा सकता है यदि खुले बाजार की जो कीमतें हैं खर्च की गई लागत से कम हो। तो जो मैंने आपको बताया वही चीज़ लिखी हुई है, वही चीज़ यहाँ पर भी लिखी हुई है, एक बार आप पढ़ सकते हैं। ये क्या करता है, ये सेव करता है एग्रीकल्चरल प्रोड्यूसर्स को against the sharp fall in farm prices. कई बार क्या होते हैं, उनकी लागत से बहुत देखते हैं बहुत ज़्यादा गिरावट हो जाती है प्रोडक्ट्स में, ठीक है, प्रोडक्ट्स की वैल्यू में, तो इतनी गिरावट हो जाएगी तो फार्मर्स अपनी खेती कैसे कंटिन्यू कर पाएंगे, इसीलिए इसका कॉन्सेप्ट लाया गया था। ये अनाउंस किया जाता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, सोइंग सीजन की शुरुआत में कर दिया जाता है इसको अनाउंस, कुछ क्रॉप्स के लिए किया जाता है और वो जो क्रॉप्स हैं उनकी रिकमेंडेशंस कौन देता है, commission for agricultural cost and prices के द्वारा, सी ए सी पी के द्वारा इसकी जो मूल्य है एम एस पी उसका रिकमेंडेशन दिया जाता है सरकार, ठीक है। और ये जो सी ए सी पी है ये एक अटैच्ड ऑफिस है मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर और फार्मर्स वेलफेयर, यानी कि किसान कल्याण मंत्रालय, कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय का एक संबद्ध कार्यालय है, राइट। तो ध्यान रखिएगा सी ए सी पी जो है वो रिकमेंड करता है और उसी के आधार पर जो गवर्नमेंट है वो मूल्य निर्धारित करती है। एंड उसके बाद एमएसपी जो है अब कितनी फसलों के लिए दिया जाता है, तो ये 22 क्रॉप्स के लिए दिया जाता है और शुगर केन के लिए मेनली एफआरपी दिया जाता है। एफआरपी का फुल फॉर्म है फेयर एंड रिम्यूनरेटिव प्राइस, ठीक है। तो उसी की तरह होता है, बस थोड़ा सा नाम में डिफरेंस है, ज़्यादा आपको इसकी डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। मेन ऑब्जेक्टिव क्या है एमएसपी को सेट करने का, कि हम फार्मर्स को सपोर्ट कर सकें डिस्ट्रेस जब सेल्स होने लगे कि इतनी उनकी लागत से कम पैसों में उनको बेचना पड़ जाए। और साथ में इससे एक और फ़ायदा क्या होगा कि जो सरकार है वो फूड ग्रेन्स को प्रोक्योर कर सकती है, अपने पास स्टोर कर सकती है, क्योंकि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन के अंतर्गत उसको अनाज की आवश्यकता होती है। जब वो अपने पास अनाज रखेगी तभी तो लोगों तक उसको डिस्ट्रीब्यूट कर पाएगी। तो एमएसपी के ये दो लाभ हो जाएंगे, ठीक है। एक तो किसान को भी फायदा होगा और दूसरा सरकार के लिए भी थोड़ा सा ये बेनिफिशियल होगा। जो क्रॉप्स कवर होते हैं एमएसपी के अंतर्गत, ये बेसिकली सात टाइप के होंगे, जिनमें सीरियल्स में कौन-कौन से आ जाएंगे? पैडी, वीट, मेज, बाजरा, ज्वार, रागी और बार्ले, और पांच तरह की पल्सेस होंगे यानी कि दालें होंगी, ठीक है। इनमें क्या क्या आ जाएगा? चना, अरहर, अरहर और तूर एक ही होता है, उड़द, मूंग और मसूर। तो ये जो सात ऑयल सीड्स हो जाएंगी, ऑयल सीड्स यानी कि तिलहन, इसमें rape seed, mustard, groundnut, soybean, sunflower, sesame, safflower, niger seed, ये सब आ जाएंगे। और तीन कॉमर्शियल क्रॉप्स आ जाएंगे, कॉटन, कोपरा और रॉ जूट। क्या क्या आ जाएगा? कॉटन, कोपरा और रॉ जूट। देखिए हिंदी में भी वही लिखा हुआ है, सब तो नहीं लर्न करना है, लेकिन एक बार इसको देख लीजिएगा, क्या पता ऐसा कोई क्वेश्चन पूछ लिया जाए, ठीक है। तो एक बार इनके नाम देख लीजिएगा। उसके बाद क्वेश्चन देख लेते हैं जो पूछा गया है एमएसपी से संबंधित। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. पहली क्या है? In the case of all cereals, pulses and oil seeds, the procurement at minimum support price is unlimited in any state या UT of India. In case of cereals and pulses, MSP is fixed in any state या फिर UT at a level to which the market price will never rise. इनको एक बार हिंदी में भी देख लेते हैं। सभी अनाजों, दालों और तिलहनों के मामले में भारत के किसी भी राज्य या संघ राज्य क्षेत्र में जो एमएसपी है उस पर खरीद असीमित है। अनाज और दालों के मामलों में किसी भी राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में एमएसपी एक ऐसे स्तर पर तय किया जाता है जिस स्तर तक बाजार मूल्य कभी ना बढ़ सके। तो अब इसमें हमको बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। देखिए यहाँ पर हमारी दोनों ही स्टेटमेंट्स जो हैं वो गलत हो जाएंगी। डी ऑप्शन करेक्ट होगा। पहला क्यों गलत हो जाएगा? क्योंकि क्या लिखा हुआ है, सभी अनाज, दाल और तिलहन के मामले में भारत के किसी भी राज्य और संघ क्षेत्र में एमएसपी जो है उस पर खरीद असीमित है, लेकिन हमारे जो बफर स्टॉक्स हैं वो सीमित हैं। ऐसा नहीं है कि हम असीमित खरीदते ही रहेंगे। तो पहला ये गलत हो जाएगी, सरकार असीमित रूप से नहीं खरीद सकती है। दूसरे में लिखा हुआ है कि अनाज और दाल के मामले में यूटीज और स्टेट्स में क्या होगा, एमएसपी एक ऐसे स्तर पर तय की जाती है जिस स्तर तक जो मार्केट प्राइस है वो कभी ना बढ़ सके। तो क्या ऐसा है? बिल्कुल भी नहीं है। मार्केट प्राइस से इसका कोई रिलेशन नहीं होता। मार्केट प्राइस कई बार कम भी हो जाता है और ज़्यादा भी हो जाता है। कम में नुकसान ना हो इसीलिए एमएसपी को निर्धारित किया जाता है। तो यहाँ पर हमने ऑप्शन डी करेक्ट होगा ये देख लिया।
उसके बाद एक टॉपिक हम आज और देख लेते हैं। आज हम बेसिकली छोटे छोटे टॉपिक्स देख रहे हैं, तो ज़ीरो बजट नेचुरल फार्मिंग इसको भी देख लेते हैं एक बार। तो ये जो हमारा रोज़ का चलता है जो ये वीडियो series में टॉपिक्स का डिस्कशन, उससे आज का थोड़ा डिफरेंट है क्योंकि छोटे छोटे हमने कई सारे टॉपिक्स देखे हैं, उनसे क्वेश्चंस बन सकते हैं, इसीलिए हम इन टॉपिक्स को देख रहे हैं। एंड इसको देख लेते हैं क्या है ज़ीरो बजट नेचुरल फार्मिंग। इसका तात्पर्य होता है कि किसी उर्वरक और कीटनाशक या फिर किसी अन्य बाहरी सामग्री का उपयोग किए बिना फसल को उगाने से, यानी कि जो नाम है उसी से आप इसकी डेफिनेशन निकाल सकते हैं कि ज़ीरो इन्वेस्टमेंट के साथ कोशिश की जाती है कि नेचुरल रूप से फार्मिंग की जाए। ठीक है, ज़ीरो बजट का मतलब क्या हो गया, ज़ीरो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। ठीक है, हालांकि जब इसको करते हैं तो ज़ीरो नहीं होती है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, लेकिन तब भी इसी से, इसी को मद्देनज़र इसका नाम रखा गया है और यही इसमें प्रयास किया जाता है। इसके माध्यम से क्या होगा, कोई भी चीज़ अगर नेचुरल फार्मिंग करने का प्रयास करेंगे हम और उसमें कोई भी केमिकल्स, फर्टिलाइजर्स जो होते हैं उनको ऐड नहीं करेंगे, तो हम क्या करेंगे, जो सॉइल की फर्टिलिटी है उसको रिटेन कर सकेंगे और एग्रीकल्चर को हम केमिकल फ्री भी रख सकेंगे। ठीक है, तो ये थोड़ी नॉर्मल सी बातें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। इसके अलावा थोड़े से और पॉइंट्स देख लेते हैं ज़ीरो बजट नेचुरल फार्मिंग से संबंधित। अब इसके बारे में सबसे पहले किसने बताया था, किसने इसको प्रमोट किया, तो एक एग्रीकल्चरिस्ट है जिसका क्या नाम है, जिनका जिनका नाम है सुभाष पालेकर। इन्होंने मिड नाइनटीन नाइन्टीज़ में एक ऑल्टरनेटिव दिया था ग्रीन रेवोल्यूशन मेथड्स का, ज़ीरो बजट नेचुरल फार्मिंग के रूप में। ठीक है, सुभाष पालेकर नाम है, याद रखिएगा। और एक स्कीम लाई गई है परंपरागत कृषि विकास योजना, जो एनकरेज करती है केमिकल फ्री फार्मिंग सिस्टम, और उसके अंतर्गत क्या ज़ीरो बजट नेचुरल फार्मिंग को भी इंक्लूड किया गया है। और ये जो ज़ीरो बजट नेचुरल फार्मिंग है, इसके अंतर्गत मेनली चार एलिमेंट्स होते हैं। वो कौन-कौन से एलिमेंट्स हैं वो देख लेते हैं। देखिए ये जो चार एलिमेंट्स हैं इसमें सबसे पहले हो जाएगा बीजा अमृत, फिर जीवा अमृत, फिर मल्चिंग और वापस वापसा। ठीक है, तो इसका थोड़ा प्रोनाउंसिएशन गलत हो सकता है तो वो आप समझ लीजिएगा। तो सबसे पहले क्या होता है, जीवा अमृत वाली स्टेज में क्या किया जाता है, फ्रेश जो काऊ डंग होती है और जो काऊ यूरिन होती है इसको गुड़, पानी, इन सब के साथ सॉइल में मिलाया जाता है। ठीक है, उसके बाद बीजा अमृत वाली स्टेट में क्या होता है, स्टेज में जो नीम की लीव्स होती हैं और ग्रीन चिलीज, इन सारी चीज़ों को हम मिलाते हैं सॉइल में, और इससे क्या होता है, एक तरह से इंसेक्ट और पेस्ट मैनेजमेंट होता है। ठीक है, इंसेक्ट और पेस्ट नहीं आते हैं। ठीक है, तो एक तरह की ये नेचुरल इंसेक्टिसाइड्स और पेस्टिसाइड्स हो गए, राइट। और उसके बाद हम देखते हैं मल्चिंग। मल्चिंग एक को बोलते हैं हम, आच्छादन भी कहा जाता है, ठीक है। तो आच्छादन का मतलब आप समझ जाएंगे कि जो ऊपर वाली जो टॉप लेयर है उसको प्रोटेक्ट करने का प्रयास किया जाता है कल्टीवेशन के टाइम में, और इसको, इसमें टिलिंग नहीं की जाती। उसके बाद जो लास्ट है वो है वापासा। वापासा में क्या होता है, इसमें एयर मॉलिक्यूल्स और वाटर मॉलिक्यूल्स दोनों प्रेजेंट रहते हैं सॉइल में, और ये रिड्यूस करते हैं इरिगेशन की रिक्वायरमेंट, ठीक है। तो इतना आपसे शायद डिटेल में ना पूछा जाए, लेकिन तब भी हमें थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, इसलिए मैंने यहाँ पर बता दिए हैं आपको ये चारों एलिमेंट्स, ठीक है। देखिए आज हम थोड़े छोटे-छोटे टॉपिक्स देख रहे हैं, तो उनमें से एक टॉपिक है हमारा कॉप ट्वेंटी सेवन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये जो कॉप ट्वेंटी सेवन हुआ था ये क्लाइमेट समिट है जो रिसेंटली हुई थी शर्म अल शेख इजिप्ट में, ठीक है। तो ये कहाँ पर हुई थी? शर्म अल शेख इजिप्ट में हुई थी। और ये कंडक्ट कौन सा ऑर्गेनाइजेशन करवाता है ये भी देख लीजिए, U N F C C, United Nations Framework Convention on Climate Change, ठीक है। इसी के अंतर्गत ये कॉप जो है वो कंडक्ट करवाए जाते हैं। आगे आने वाले जो वीडियोस हैं उनमें हम एनवायरनमेंट के टॉपिक को डिस्कस करेंगे मेनली, और उसके अंतर्गत ये U N F C C और क्या कॉप है, ये कॉप बेसिकली होता है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, ठीक है। तो जब पार्टीज जितनी भी मेंबर्स होते हैं जब वो मिलती हैं तो उनकी कॉन्फ्रेंस होती है और उसको कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज कह दिया जाता है, राइट। तो ये सब हम थोड़ा जो नेक्स्ट वीडियो आने वाला है हमारा तो उसमें हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो फिलहाल ये रिसेंट एक कॉन्फ्रेंस हुई है पार्टीज़ की U N F C C के अंतर्गत सत्ताईसवां नंबर की हुई है, इसलिए कॉप ट्वेंटी सेवन कहा गया है। इसकी लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, कहाँ पर हुई है? इजिप्ट में हुई है। और कंट्रीज से क्या कहा गया है कि वो अपने जो 2030 तक के क्लाइमेट के टारगेट्स हैं उनको और स्ट्रेंथन कर लें 2023 तक, ठीक है। और पेरिस अग्रीमेंट जो हुआ था 2015 में, उससे इसको अलाइन करने का प्रयास करें, राइट। और जो ये शर्म अल शेख, जहाँ पर भी आप समझ लीजिए कॉन्फ्रेंस होती है तो वहाँ से एक कुछ निष्कर्ष निकल कर आता है, तो उसको कह दिया जाता है डायलॉग। तो यहाँ पर जो भी वार्तालाप, जो भी बातचीत हुई, उससे जो एंड में कंक्लूड किया गया मीटिंग को, तो उसको कह दिया गया शर्म अल शेख डायलॉग। इसने लॉन्च किया article 2.1 C of the Paris agreement, और इसने मेंशन किया फाइनेंशियल फ्लोज के बारे में, और इन्होंने कहा जो भी फाइनेंशियल फ्लोज होंगे, यानी कि पैसे का आदान प्रदान जो भी होगा, वो अलाइन किससे होगा? ग्लोबल टेम्परेचर टारगेट से।
ठीक है, तो अभी आपको पेरिस एग्रीमेंट और ये जो रीसेंट समिट हुई है थोड़ी सी कंफ्यूजिंग लग सकती है, तो इसके लिए परेशान मत होइए, आगे आने वाले वीडियो में मैं इसको डिटेल से डिस्कस करूँगी। ठीक है, फिलहाल इन चीज़ों को सुनते हुए चलिए और देख लीजिए। इसके अंतर्गत एक चीज़ और हुई, लॉस और डैमेज फंड भी बनाया गया। एक नए तरीके का फंड का, देखिए अब जब मीटिंग हुई है तो कोई ना कोई चीज़ नई निकल कर आएगी। ठीक है, तो नई चीज़ जो निकल कर आई उसमें इन लोगों ने, देशों ने मिलकर लॉस और डैमेज फंड बनाया। ये एक नए तरीके का फंडिंग अरेंजमेंट होगा जिसको स्टैब्लिश किया गया है for assisting developing countries, mainly वो डेवलपिंग कंट्रीज जो वल्नरेबल है क्लाइमेट चेंज को लेकर। ठीक है, और क्लाइमेट चेंज से के कारण वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लॉस और डैमेज हो रहा है, तो ये फंड ऐसी कंट्रीज के लिए मेनली बनाया गया है। ठीक है, तो loss and damage fund COP 27 के अंतर्गत बनाया गया था, याद रखिएगा। उसके बाद देख लेते हैं, साथ में इस दौरान जो पार्टियां थी, पार्टियों मतलब जो भी मेंबर कंट्रीज हैं उनके लिए पार्टी शब्द यूज हो रहा है। इनसे कहा गया था कि कम उत्सर्जन ऊर्जा प्रणालियों की ओर संक्रमण करने और बेरोक टोक कोयले पर आधारित जो विद्युत ऊर्जा होती है, इलेक्ट्रिसिटी जो होती है, उसको प्रतिस्थापित करने के चरणबद्ध प्रयासों में गतिशीलता लाने का आह्वान किया गया। एक तरह से कहा गया कि जो भी एफर्ट्स कर रहे हैं उनको तेजी लाओ उनमें, और जो कोयला यूज हो रहा है उसको यूज उसका कम करा जाए, राइट। क्योंकि आपको पता है कोयले से क्या होता है, क्लाइमेट पोल्यूशन, ठीक है, एयर पोल्यूशन होता है और ये सही नहीं है हमारे ग्लोबल एनवायरनमेंट के लिए। उसके बाद क्या पॉइंट्स हैं, उसके बाद है श्रीलंका के राष्ट्रपति के द्वारा श्रीलंका में अंतर्राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन विश्वविद्यालय की स्थापना का प्रस्ताव रखा गया। तो ऐसे पॉइंट्स जो है इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि इनसे prelims में क्वेश्चन बन सकता है। तो श्रीलंका में क्लाइमेट चेंज यूनिवर्सिटी प्रपोज की गई थी, इंटरनेशनल क्लाइमेट चेंज यूनिवर्सिटी किसके द्वारा, श्रीलंकन प्रेसिडेंट के द्वारा ही ऐसा प्रपोजल दिया गया। और इसके साथ एक संस-, एक सहायक संस्था भी बनाने की बात की गई, वो कहाँ बनेगी, मालदीव्स में, राइट। इसके साथ में और क्या चीज़ें हुई, इसके साथ में यूएई और इजिप्ट ने एक डील साइन करी है इसी कॉप 27 जब चल रहा था उसी के साइडलाइन में ये दोनों देश मिले और उन्होंने एक डील साइन की है to develop one of the world's largest wind farms. तो आपसे पूछा जा सकता है prelims में कि वो कौन से दो देश हैं जो कॉप 27 के समय पर ही मिले और उन्होंने सबसे बड़े, विश्व के सबसे बड़े विंड फार्म बनाने की बात कही है। तो याद रखिएगा इजिप्ट वही देश है जहां पर ये हो रहा था और साथ में यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। ठीक है, और कौन से पॉइंट्स हैं?
फिर क्या लिखा हुआ है? वर्ष 2030 तक कृषि और खाद्य प्रणालियों में चेंज लाने के लिए, परिवर्तन लाने के क्रम में जलवायु वित्त पोषण योगदान की मात्रा और गुणवत्ता को बढ़ाने की दिशा में जलवायु वित्त पोषण क्या हुआ? जो क्लाइमेट फाइनेंसिंग में जो कंट्रीब्यूट करते हैं क्लाइमेट के लिए जो पैसा दिया जाता है, फंड्स दिए जाते हैं, उसका, उसमें जो योगदान है उसकी मात्रा और गुणवत्ता को बढ़ाने की दिशा में सतत परिवर्तन पहल के अंतर्गत खाद्य और कृषि की शुरुआत की गई है। तो ये क्या शुरू किया गया है? Food and agriculture for sustainable transformation initiative, यानी कि फास्ट एक इनिशिएटिव शुरू किया गया है जिसका नाम है food and agriculture for sustainable transformation initiative. तो ये 2030 तक का इसका एम रखा गया है, राइट। तो ऐसे जो माइन्यूट पॉइंट्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं हमारे लिए। उसके बाद एम फोर देख लेते हैं। ये क्या है? ये यूएई द्वारा लॉन्च किया गया था और ये एक जलवायु से संबंधित कृषि नवाचार मिशन है, यानी कि एक एग्रीकल्चरल इनोवेशन मिशन है, ठीक है। और इसको किसने लॉन्च किया है? यूएई ने लॉन्च किया है। और एम का फुल फॉर्म है agriculture innovation mission, right. India इसका भी सदस्य नहीं है, ये भी याद रखिएगा। उसके बाद इंटरनेशनल ड्रॉट रेजिलियंस अलायंस, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय सूखा लोचशील गठबंधन, ठीक है। तो इन ये जो भी अलायंसेस हैं इनमें इतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, लेकिन इसको कौन से देशों ने इसको साइन किया है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये स्पेन और सेनेगल है, ठीक है। तो इंटरनेशनल ड्रॉट रेजिलियंस अलायंस किसने लॉन्च किया है? स्पेन और सेनेगल ने लॉन्च किया है, ठीक है। जो ये फास्ट इनिशिएटिव है इसके लिए कोई कंट्री मेंशन नहीं है, इसका टारगेट 2030 रखा गया है। जो एम है एग्रीकल्चरल इनोवेशन मिशन, इसको यूएई ने लॉन्च किया है। एक चीज अभी हमने ऊपर और देखी है जिसको इजिप्ट और यूएई के द्वारा कहा गया है करने को। क्या कहा गया है? वर्ल्ड के लार्जेस्ट विंड फार्म्स बनाने को यूएई और इजिप्ट ने कहा है। इसके अलावा international climate change university Sri Lanka के प्रेसिडेंट ने प्रपोज की है श्रीलंका में बनाने के लिए। साथ में एक सहयोगी इंस्टीट्यूशन भी बनाने की बात कही गई है मालदीव्स में, राइट। देन आगे देखते हैं, तो एक और अलायंस है, वो किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? इजिप्ट के द्वारा, सस्टेनेबल डेट कोएलिशन इनिशिएटिव, यानी कि सतत ऋण गठबंधन पहल, ये मिस्र के द्वारा शुरू की गई है। और मैंग्रोव अलायंस है, इसको लॉन्च किया गया है इंडोनेशिया और यूएई के द्वारा, मैंग्रोव अलायंस फॉर क्लाइमेट। इसको किसने किसने लॉन्च किया है? इंडोनेशिया और यूएई। देखिए थोड़े से ये सारे ज़्यादा हो गए हैं, कंफ्यूजिंग हो सकते हैं, तो आप इनको एक बार और देख लीजिए।
क्योंकि इनसे डायरेक्टली क्वेश्चन prelims एग्जाम में पूछा जा सकता है। ठीक है, तो ये इजी है, ऐसा कुछ भी नहीं है, इनकी डिटेल हमें नहीं पढ़नी है, बस इनके नाम से संबंधित क्वेश्चन आने की संभावना है तो वो हम देख लेते हैं। ठीक है, अब हम आते हैं मिशन लाइफ पे। लाइफ का मतलब क्या है? लाइफ का फुल फॉर्म है लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट, पर्यावरण के लिए जीवन शैली। ठीक है, ये जो लाइफ की बात की गई थी इसको सबसे पहली बार प्राइम मिनिस्टर मोदी के द्वारा कहा गया था कॉप 26 में, जो ग्लासगो में हुआ था। कॉप 26 क्या हो गया? कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, जो 26वें नंबर की थी। ठीक है, तो ये ग्लासगो में हुई थी नवंबर 2021 में। तब ये लाइफ के बारे में सबसे पहले प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा बोला गया था। तो it is an India led global mass movement. अब मोदी जी के द्वारा बोला गया तो ऑब्वियस है कि वो इंडिया लेड ही मास मूवमेंट होगी। और साथ में ये किस चीज़ को बढ़ावा देने की बात करती है कि इंडिविजुअल और कलेक्टिव एक्शंस लिए जाएं। ठीक है, उसके बाद इसका एम क्या है, इसका लक्ष्य क्या है? इसका लक्ष्य है कि 2028 तक भारत के सभी गांव और जो शहरी स्थानीय निकाय हैं यहाँ पर कम से कम 80% को पर्यावरण के अनुकूल बनाया जाए। ठीक है, तो जो भी विलेजेस और अर्बन लोकल बॉडीज हैं कम से कम 80% ऐसी बॉडीज को एनवायरनमेंट फ्रेंडली बनाया जाए। कब तक? 2028 तक, राइट। और क्या बात है इसमें, और एक दो पॉइंट्स और हैं वो भी देख लेते हैं। कहा गया है मिशन लाइफ के एक हिस्से के रूप में भारत सरकार ने ऐसी 75 जीवन शैली प्रथाओं की एक सूची बनाई है जो जलवायु अनुकूल व्यवहार को बढ़ावा देने में सक्षम हो सकती है। अब आप कहेंगे 75 क्यों बनाई है? क्योंकि इंडिया क्या सेलिब्रेट कर रहा है? 75 years of independence, right. Then इन कार्यों की 7 श्रेणियों के तहत सूचीबद्ध किया गया है, मतलब 7 श्रेणियां उनके अंतर्गत लिस्ट बनाई गई है, जिनमें ऊर्जा की बचत, जल की बचत, एकल उपयोग वाले प्लास्टिक का कम उपयोग करना, टिकाऊ खाद्य प्रणाली, अपशिष्ट में कमी और एक स्वस्थ जीवन शैली को अपनाना, ई अपशिष्ट प्रबंधन, ये सारे पॉइंट्स शामिल हैं। ठीक है, तो यही इंग्लिश में लिखा हुआ है, देख लीजिएगा। अगर मैं कोई भी एक भाषा बोल रही हूँ तो आप दूसरी को देख सकते हैं, राइट। एक अब आज का हमारा आखिरी टॉपिक है वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम। ठीक है, तो आज हमने थोड़ा डिफरेंटली देखे हैं, कुछ कुछ टॉपिक्स देखे हैं जो इम्पोर्टेंट हैं, क्वेश्चन बन सकते हैं। तो ये उसी क्रम में आज आखिरी टॉपिक है। ये जो स्कीम है ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। मैं बहुत बार बता चुकी हूँ सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स कौन सी होती हैं।
तो ये एक बार चलिए फिर से बता देती हूँ। इसमें क्या होगा, state और सेंटर दोनों का शेयर होता है। इसको लागू कौन करती है? state लागू करती है, ठीक है। फंड्स में पर, जो फंड्स होते हैं वो डिवाइडेड होंगे, थोड़ा परसेंटेज सेंटर देगा, थोड़ा परसेंटेज state देगी, ठीक है। और इसको स्टेट्स के द्वारा इम्प्लीमेंट किया जाता है, state गवर्नमेंट्स के द्वारा, ठीक है। और जो सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स हैं उनका हंड्रेड परसेंट उनकी फंडिंग जो है वो यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा की जाती है और उसको इम्प्लीमेंट भी कौन करता है? सेंट्रल गवर्नमेंट की जो मशीनरी है, ठीक है। तो ये जो है हमारा सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, लाई गई है फाइनेंशियल ईयर्स 2022-23 से 2025-26 के लिए। इस प्रोग्राम में क्या कहा गया है, होलिस्टिक डेवलपमेंट वर्क होगा नदर्न बॉर्डरिंग विलेजेस में, यानी कि जो उत्तरी सीमावर्ती गांव हैं वहां पर समग्र विकास करने का प्रयास किया जाएगा। इससे क्या होगा, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होगा फोर स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी में, mainly along the northern borders, जो बॉर्डर्स चाइना को छू रहे हैं जिन स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी के बॉर्डर, वहाँ पर ये स्कीम जो है लॉन्च की गई है। और इसके पीछे क्या कहा गया है, रीज़न क्या दिया गया है कि चीन का जो बढ़ता प्रभाव है हमारे बॉर्डर्स में, जो दखलंदाजी कर रहा है, उसको काउंटर करने के लिए ये स्कीम लाई गई है, जिससे कि हमारा भी इंफ्रास्ट्रक्चर ऐसी जगहों में डेवलप हो सके, ठीक है। देखिए यहाँ पर ये नहीं मेंशन किया है मैंने कि वो कौन से चार स्टेट्स हैं और यूनियन टेरिटरी है। आप एक मिनट वीडियो को पॉज कीजिए और सोचने का प्रयास कीजिए, जब चाइना को काउंटर करने के लिए लाया जा रहा है तो इंडिया का बॉर्डर की कौन सी वो स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज है जो चाइना से टच करती हैं। तो एक बार आपका रिविजन भी हो जाएगा और अगर आपको नहीं पता है तो फिर से वापस आकर इसको आप सुन सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको पता है तो आप चेक कर सकते हैं। एक हो गया हिमाचल प्रदेश, देन उत्तराखंड, उसके बाद कौन सी state हो गई अरुणाचल प्रदेश, और फिर कौन सी state हो गई हमारी सिक्किम, ठीक है। तो ये हमारी चार स्टेट्स हो गई और एक यूनियन टेरिटरी जो है वो है हमारी लद्दाख, ठीक है। अब आप इन पांचों का नाम याद रखिएगा, इन्हीं के लिए ये प्रोग्राम है, ठीक है, क्योंकि मेनली ये किसके लिए लाया जा रहा है, चाइना के जो मेजर्स हैं उनको काउंटर करने के लिए इसको लाया जा रहा है, राइट। तो इसके साथ हमारा ये आज का डिस्कशन कंप्लीट हो गया है। आई होप आपको अच्छा लगा होगा और आप लोग अपनी तरफ से भी टॉपिक्स का सजेशन दे सकते हैं, ठीक है। और अब हम अपने नेक्स्ट लेसन में मिलेंगे। Thank you so much. और साथ में अगर आपको कोई क्वेरी और क्वेश्चन है तो वो आप पूछ सकते हैं, राइट। Thank you.